तो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल Daksh Agnihotri पे। मेरा नाम है दक्ष और आज मैं रखूंगा अपना पक्ष। दोस्तों एज अ taigun owner मेरे से बहुत लोग सवाल पूछ रहे हैं कि भाई 1 लीटर इंजन लें या ना लें, या फिर क्यों मैं पर्सनली 1 लीटर इंजन जो है Suggest नहीं करता, क्योंकि हमने taigun में पहले 1 लीटर इंजन भी हमने पहले वही लिया था, अगर आपको पता है, अगर आप जुड़े हुए हैं पहले से तो, कि हमने taigun 1 लीटर ली थी पहले हाईलाइन ऑटोमेटिक वेरिएंट के अंदर, लेकिन उसमें कुछ प्रॉब्लम्स थी, कुछ दिक्कतें थी, तो हमने उसे 6 महीने के अंदर, 5 महीने के अंदर उसे बेच के जो है सेम कार में taigun में जी टी प्लस ले लिया, 1.5 इंजन ले लिया 1 लीटर को बेच के। तो उसके बाद से जो मैं अपनी वीडियोस में 1 लीटर इंजन को Suggest नहीं करता हूँ, तो बहुत लोग मेरे से पूछते हैं, या इवन जो 1 लीटर के ओनर है वो भी ऑफेंड हो जाते हैं, यार मैं क्यों ऐसे 1 लीटर को बोलता हूँ, बुरा बोलता हूँ, क्या कारण है कि मैं पर्सनली 1 लीटर Suggest नहीं करता। एंड आप भी अगर गाड़ी प्लान कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके बहुत काम आएगा कि अगर आप, अ, इन्हीं चारों गाड़ियों में से कोई प्लान कर रहे हैं या आपके कंपटीशन में फिर जैसे अगर आप kushaq प्लान कर रहे हैं 1 लीटर, तो आप ऑब्वियसली क्रेटा वगैरह भी कहीं ना कहीं देख ही रहे होंगे, 1.5 एन इंजन भी देख रहे होंगे। तो आज की वीडियो आपके बहुत हेल्प करेगी कि क्या आपको 1 लीटर लेना चाहिए या फिर आपको दूसरी कंपनियों के नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन लेने चाहिए, because भाई जो 1.5 टर्बो है वो काफ़ी लोगों के बजट से बाहर चले जाता है, कहीं ना कहीं वो ओवर प्राइस भी है। सो 1 लीटर के बारे में आज हम सारी बातें करेंगे कि क्यों आपको ये लेना चाहिए एंड क्यों आपको ये नहीं लेना चाहिए। तो बिना किसी देरी के चलते हैं वीडियो में आगे। तो दोस्तों देखो, सबसे पहले अगर हम बात करें तो ये जो गाड़ी है 1 लीटर की हम बात करें या फिर पूरे लाइनअप की बात करें 2.0 की, इनकी जितनी भी गाड़ियाँ हैं, kushaq, taigun, slavia, virtus, ये चारों गाड़ियाँ सेफेस्ट कार है under I, I can say 30 lakhs या 30 लैक्स में तो खैर कंपस आ गई, अंडर 20-25 लैक्स ये सारी गाड़ियाँ जो है सेफेस्ट हैं सेगमेंट में। virtus हो गई, slavia हो गई, ये चारों गाड़ियाँ इनका सेफ्टी में कोई मुकाबला नहीं है। चाइल्ड सेफ्टी में भी जो है 5 स्टार है। एंड ये बेस वेरिएंट टेस्ट होता है, टॉप वेरिएंट नहीं, सबसे बेसिक वेरिएंट जो सबसे नीचे वाला वेरिएंट होता है वो टेस्ट होता है। इससे ये साबित होता है कि भाई बेस वेरिएंट के 5 स्टार है, यानी आप इन गाड़ियों में कोई भी वेरिएंट ले लो आपको सेफ्टी बहुत अच्छी मिलनी वाली, मिलने वाली है। अब बात करते हैं कि क्या आपको नेगेटिव्स मिलेंगे 1 लीटर इंजन के साथ। तो देखो भाई, सबसे पहले तो ऑन पेपर अगर हम देखें तो वो इंजन ट्रिपल नाइन सी सी है, 3 सिलेंडर इंजन यूनिट है, वो 3 सिलेंडर इंजन है एंड 178 का आपको टॉर्क वो निकाल के देता है एंड 114 के अराउंड आपको बी एच पी निकाल के दे, देता है, जो कि एज़ कंपेयर टू कंपटीशन अगर हम बात करें, चाहे slavia virtus को अगर हम कंपेयर करें होंडा सिटी या वरना के 1.5 एन इंजन से, या फिर taigun kushaq को अगर हम क्रेटा वगैरह के 1.5 एन इंजन से कम्पीट, कंपेयर करें, तो ये 1 लीटर इंजन उन इंजन के कंपैरिजन में कहीं ना कहीं ज़्यादा पावर बना के देता है, इनफैक्ट काफ़ी ज़्यादा बना के देता है। उनके इंजन 144 की टॉर्क आउटपुट आपको देते हैं, इनके 1 लीटर का इंजन आपको 178 देता है। लेकिन भाई बात रही रियल लाइफ की, प्रैक्टिकल लाइफ की, ये लाइफ कोई ड्रैग रेस नहीं है कि आप गाड़ियाँ लेके ड्रैग रेस कर रहे हो, आप अपने मन को तसल्लियाँ दे रहे हो, अरे वाह भाई मेरी 1 लीटर वाली kushaq जीत रही है ड्रैग रेस, मेरी taigun जीत रही है, मेरी slavia जीत रही है। रियल लाइफ एकदम अलग है। ये आप देख ही सकते हैं इस समय मैं कहाँ पे गाड़ियाँ चला रहा हूँ। शहर के ऐसे सिनेरियो होते हैं, ड्रैग रेस किसी काम की नहीं होती, इनको बस देखो, एंजॉय करो अपना और बस बात ख़त्म, इनको सीरियसली मत लो, एंटरटेनमेंट है ये बस, रियल लाइफ का कोई लेना देना नहीं है। ड्रैग रेस देख के लोग खुश हो जाते हैं, अपने आप को तसल्लियाँ देते हैं कि यार ठीक है यार 1 लीटर इंजन है, बहुत अच्छा है, इंजन अच्छा भी है, पावरफुल भी है, लेकिन अगर आप बात करो मैनुअल ट्रांसमिशन की, तो भाई वन लीटर मैनुअल जो है उसमें इनिशियल इतना की लैग है, इतना लैग है कि अगर आप सिटी में चला रहे हो, जैसे कंडीशंस में मैं गाड़ी चला रहा हूँ, अगर आप ऐसी सिचुएशंस में वन लीटर को चलाते हो मैनुअल को, तो भाई साहब अपने ना घुटने को, आपका घुटना जो है ना लेफ्ट पैर का, वो जवाब दे देगा। क्योंकि एक तो उसका क्लच ट्रैवल इतना लंबा है, ऊपर से वन लीटर इंजन में टर्बो लैग की वजह से इतनी गियर शिफ्टिंग करनी पड़ेगी आपको, इतनी गियर शिफ्टिंग करनी पड़ेगी, आप लिटरली थक जाओगे। आप बार बार बोलोगे यार बार बार गियर डाउन करो, ब्रेकर आया दूसरा गियर डालो। मतलब अगर तो आप एक एम पी I engine से शिफ्ट हो रहे हो, मान लो आपके पास पोलो या वेंटो या फिर किसी और कंपनी की एम पी I गाड़ी थी हज़ार बारह सौ बारह सौ सी सी वाली, तो भाई एम पी I engine के बाद आपको वन लीटर अच्छा खासा पावरफुल लगेगा। लेकिन अगर आपके पास डीजल गाड़ी थी, फॉर एग्जांपल आपके पास रैपिड टी डी I थी one point six T D I, अगर आप ऐसी गाड़ी के बाद वन लीटर लेते हो तो भाई साहब आपको बिल्कुल स्वाद नहीं आएगा। गाड़ी चलाने में अच्छी है लेकिन इंजन वाइज आपको स्वाद नहीं आएगा। अगर आप एक डीजल इंजन के बाद आ रहे हो, आप बोलोगे यार ये क्या है, इसमें तो मतलब इतना पंजा दबाना पड़ रहा है फिर भी नहीं उठ रही। मैनुअल में सबसे बड़ा ड्रॉबैक है वन लीटर इंजन का, उसका लैग, इनिशियल लैग बहुत ज़्यादा है। एंड कुछ लोगों को तो एसी की भी दिक्कत आई है। एंड अब मैं आपको बता दूँ, ये जो एसी की दिक्कत इनकी लाइनअप में सुनने में आ रही थी, ये सिर्फ और सिर्फ वन लीटर इंजन में थी, वन लीटर इंजन मैनुअल में, सिर्फ इसी वन लीटर मैनुअल में जो है एसी की दिक्कतें थी, जो कि अब सुनने में आ रहा है काफ़ी हद तक रिजॉल्व कर दी गई हैं। लेकिन भाई मैं तो Suggest करूँगा कि मत ही लेना, दो महीने वेट कर लो अगर आप इनका वन लीटर प्लान कर रहे हो, ज़रा जून जुलाई की गर्मियाँ आने दो, उसके बाद भाई चिट्ठे खुलेंगे कि जिन लोगों ने वन लीटर मैनुअल ओन कर रहे हैं कि भाई जून जुलाई की गर्मी में इनका एसी क्या परफॉर्म करता है, क्योंकि अभी तो बीच में सर्दियाँ आ गई थी तो भाई VW group कहीं ना कहीं बच गया, लोगों के एसी इतने चले नहीं गाड़ियों के, और अगर चले भी थे तो इतनी गर्मी कोई पड़ी नहीं। तो एक बार अच्छे से गर्मी आने दो, उसके बाद रिपोर्ट आने दो उनके एसीओ की क्या बनता है। मैं तो ये Suggest करूँगा रुक जाओ अभी कुछ टाइम, वन लीटर मैनुअल ले रहे हो तो। अब बात करते हैं और क्या नुक्स है इनके वन लीटर मैनुअल में। देखो ऐसी कोई दिक्कत तो नहीं है, बट बात यह है, मान लो आपने virtus ले ली वन लीटर में, ये सोच के क्या डिक्की इसकी taigun वगैरह से बड़ी है, तो भाई साहब वन लीटर इंजन में अगर आप पांच बंदे बिठा के डिक्की पूरी भर लोगे तो वो इंजन तो कहीं ना कहीं देखो अंडर पावर नहीं है, लेकिन उस इंजन का क्या है ना कि आपको आरपीएम उसका दो से ऊपर ही रखना पड़ेगा। अगर आप पहाड़ों पर भी उस इंजन को लेकर जा रहे हैं तो आरपीएम आपको दो से ऊपर रखना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल आप मान लो आपके पास कोई नेचुरली एस्पिरेटेड गाड़ी थी पहले या डीजल गाड़ी थी, तो वो लो गियर, छोटे बड़े गियर्स पे भी उठ जाती थी। इसमें आपको दो से ऊपर आरपीएम रखना ही रखना पड़ेगा, नहीं तो भाई gear up shift down shift करते करते आप थक जाओगे। और दोस्तों ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मेरे पास taigun तो वन लीटर में थी ही थी, लेकिन उसी के साथ में मेरे पास पोलो भी रही है वन लीटर मैनुअल में, यानी वन लीटर इंजन का अच्छा खासा एक्सपीरियंस है मुझे। मैं तो बोल रहा हूँ वन लीटर इंजन मैंने मैनुअल में पोलो में भी चलाया लगभग छः हज़ार किलोमीटर, उसके बाद वो बेच दी। And one litre engine Taigun में भी चलाया ऑटोमेटिक में लगभग छः हज़ार किलोमीटर, उसके बाद वो बेच दी। Because भाई कहीं ना कहीं पता नहीं <laughs> ऐसा क्या है भाई, वन लीटर इंजन के साथ जो है हमारी कुंडली मैच ही नहीं हुई। वो इंजन मतलब वो प्रॉपर इंजन नहीं है, उसमें काफ़ी सारे कॉम्प्रोमाइज़ आपको करने पड़ेंगे।
तो यही बात है। अब अगर हम बात करें ऑटोमेटिक वेरिएंट की, जो वन लीटर ऑटोमेटिक आता है, भाई देखो सबसे पहले तो आप ये डिसाइड करो कि आप गाड़ी ले क्यों रहे हो, आपका पर्पस क्या है, आप कहाँ पे चलाओगे, क्या आप ऐसी कंडीशंस में चलाओगे जहाँ पे इस समय मैं चला रहा हूँ। जैसी कंडीशंस में इस समय मैं चला रहा हूँ, अगर मैं वन लीटर ऑटोमेटिक चला रहा होता तो भाई सात से ज़्यादा की माइलेज वो गाड़ी दे ही नहीं सकती। माना वो गाड़ी अट्ठारह भी दे देती है, बीस भी दे देती है, लेकिन वो जब अट्ठारह बीस देती है वो हाईवे पे देती है जहाँ पे खाली सड़कें होती हैं, जहाँ पे गाड़ी एक ही स्पीड पे सत्तर अस्सी नब्बे पे आपने क्रूज़ लगा दिया, गाड़ी चलती जा रही है। एंड भाई खाली सड़कों पे अस्सी पे टॉप गियर पे जब क्रूज़ पे करोगे फिर तो कोई भी गाड़ी माइलेज देगी। मेन मेन बात यह है कि सिटी में कौन सी गाड़ी माइलेज देती है। जैसे अभी इन कंडीशंस में मैं चला रहा हूँ, ऐसी कंडीशंस में वन लीटर ऑटोमेटिक की बिल्कुल भी माइलेज नहीं है। आप मेरे चैनल पर जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, मैंने शॉर्ट्स बना रखी हैं वन लीटर ऑटोमेटिक की माइलेज में। जब वो गाड़ी हमारे पास थी तो भाई माइलेज उस गाड़ी की डेड है। हाईवे पे आपको माइलेज मिल जाएगी, लेकिन अब कुछ लोग कहते हैं भाई अगर माइलेज चाहिए इन गाड़ियों से तो दो हज़ार R P M, तीन हज़ार आर पी एम के नीचे चलाओ। अरे यार ये गाड़ियाँ कोई बंदा दो हज़ार आर पी एम से नीचे चलाने के लिए लेता है क्या? क्योंकि भाई इसमें टर्बो लैग ही इतना कि दो हज़ार आर पी एम के नीचे तो इंजन डेड है, आपको फील ही नहीं होएगा इंजन लगा हुआ है। जब आर पी एम आपका तीन हज़ार से ऊपर जाएगा तब आपको फील होएगा कि हाँ यार अब पावर आनी शुरू हुई है, पावर फिर आती रहती है। लेकिन भाई लो एंड डेड है। इससे ये साबित होता है कि सिटी में वन लीटर इंजन इनिशियली आपको बहुत तंग करेगा। खैर जो, जो इनका ऑटोमेटिक आता है टॉर्क कन्वर्टर, उसमें तो इतनी जो है टर्बो लैग आपको फील नहीं होएगा, because वो टॉर्क कन्वर्टर है, वो अपने आप जो है गियर एडजस्ट कर लेगा। मैनुअल में आपको खुद ही करने पड़ेंगे, इसलिए आपको मैनुअल में ज़्यादा तकलीफ होएगी। ऑटोमेटिक में इतना लैग नहीं है, लेकिन ऑटोमेटिक में माइलेज बिल्कुल भी नहीं है सिटी के अंदर खासकर। एंड अब अगर हम बात करें और इश्यूज़ की, तो भाई इश्यूज़ वन लीटर में ये आ रहे हैं कि जो मुझे भी था उसमें brake noise, one litre automatic में ब्रेक नॉइज़ बहुत ज़्यादा आती है। एंड यही कारण था कि ब्रेक नॉइज़ से दुखी होकर हमने भी अपनी वन लीटर बेची
एक बारी भी ऐसा नहीं होता कि आवाज ना आए।
गाने चल रहे हो तो पता नहीं लगता,
तब भी आती है।
थी, क्योंकि भाई वो टॉलरेबल नहीं थी। अब कुछ लोग मुझे कहते हैं कि भाई आपने वन लीटर बेच दी इसलिए आप बहुत बुराई कर रहे हो, जब आपके पास थी तब तो आप बड़े खुश थे। यार देखो गाड़ी तो गाड़ी तो सेम ही है, चाहे आप वन पॉइंट फाइव लो चाहे वन लीटर लो, गाड़ी तो सेम ही है, बस पावर आउटपुट का फ़र्क है और गियर बॉक्स का फ़र्क है। गाड़ी तो मैं तो कहता हूँ कि आप भले ही taigun में one point two M P I Polo का इंजन लगा दो, गाड़ी तो सेम है, बस पावर डिलीवरी का फ़र्क रह गया। तो गाड़ी तो बहुत अच्छी है ही है, इसमें तो मैं इसमें तो नो डाउट मैं एग्री कर रहा हूँ कि गाड़ी अच्छी है, लेकिन वो ना इंजन कहीं ना कहीं अच्छा नहीं है। अब जैसे अगर मैं इस वेरिएंट की बात करूँ जी टी प्लस की, भाई ये गाड़ी बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज्ड है, लेकिन ये इंजन कहीं से भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। ये इंजन और गियर बॉक्स डी एस जी के साथ एक फुल कंप्लीट पैकेज है, यहाँ पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। कॉम्प्रोमाइज़ आपको देखने को मिलेगा गाड़ी में जो कॉस्ट कटिंग कर रखी है। अब वन लीटर वाले इंजन में क्या है, वो गाड़ी भी कॉम्प्रोमाइज़ है, साथ में वो इंजन भी कॉम्प्रोमाइज़ है। वो आप मतलब वो खाना पूर्ति वाली बात है, काम चलाओ वाली बात है वो। तो दोस्तों फिर कुछ लोग मेरे से पूछ रहे, कुछ लोग मुझे कह रहे थे कि यार ऐसे तो अंडर पावर मत बोलो, कल को आप टू लीटर चलाओगे तो आपको वन पॉइंट फाइव भी अंडर पावर लगेगा। देखो मैंने टू लीटर भी चला रखा है टिगवान में, ऑक्टाविया में, क्यू थ्री में, एंड सबसे बड़ी बात कि 1.5 में और 2 लीटर में 20 लाख रुपए का फ़र्क है। मतलब अगर मुझे टिगवान <clears throat> taigun के बाद मुझे अगर टू लीटर इनका ऑक्टाविया में ख़रीदना है तो मुझे चौदह लाख रुपए ज़्यादा देने हैं। एंड अगर मुझे टिगवा टिगवान में ख़रीदना है तो मुझे अट्ठारह लाख रुपए ज़्यादा देने हैं। एंड अगर मुझे क्यू थ्री में ख़रीदने हैं फिर तो भाई मुझे तीस लाख रुपए ज़्यादा देने हैं। अब ये भी तो देखो प्राइस डिफरेंस कितना है। अगर taigun में टू लीटर इंजन आ रहा होता और 1.5 और टू लीटर में तीन चार लाख रुपए का फ़र्क होता तो ऑब्वियसली मैं टू लीटर लेता, लेकिन यहाँ पे भाई फ़र्क है मिनिमम मिनिमम जो है चौदह लाख रुपए का, और वो भी सेडान में। और अगर मुझे एस लेनी है, टिगवान लेनी है तो भाई अट्ठारह लाख रुपए का फ़र्क है। एंड वहीं बाद में अगर करूँ, अगर आप इन गाड़ियों की बात करें तो भाई अगर आप वन लीटर का टॉप मॉडल ले रहे हो तो वन लीटर में और वन पॉइंट फाइव में जो है ढाई लाख रुपए का फ़र्क रह जाता है। इसलिए मैं Suggest करता हूँ कि अगर आप टॉप मॉडल ले रहे हैं तो जो है आप 1.5 लें। वन लीटर में मैं Suggest करता हूँ कि सबसे value for money base model है, लेना है तो बेस लो या तो 1.5 लो, सीधा बीच का कोई भी वेरिएंट मुझे वैल्यू फॉर मनी नहीं लगता। अब आप बोलोगे भाई मैंने भी ओन करी, भाई मैंने ओन करी, मैंने तभी तो छः महीने में बेची। अगर वो इतनी अच्छी होती, अगर वो इंजन इतना ही अच्छा होता तो मैं क्यों छः महीने में बेचता। हमारा कम से कम जो है मुझे एग्जैक्टली याद नहीं, लेकिन चार लाख रुपए का नुकसान हुआ था I guess. अब भाई कौन नई गाड़ी लेके छः महीने में बेच के चार लाख का नुकसान उठाएगा। शायद अगर मुझे किसी ने समझाया होता तो मैं भाई शायद सीधा वन पॉइंट फाइव ही लेता, लेकिन चलो जो भी था, अब तो खैर वन पॉइंट फाइव ले लिए। गाड़ी अच्छी है लेकिन इंजन अच्छा नहीं है। वो इंजन भी ठीक है, पावरफुल है, लेकिन सारी नीड्स को फुलफिल नहीं करता। अगर हम बात करें one point five N A engine की जो कंपटीशन प्रोवाइड करता है, भले ही उसमें वन लीटर टर्बो जैसा पंच नहीं है volkswagen skoda के, लेकिन वो इंजन एक कंप्लीट सा फील होता है। उसमें ऐसा नहीं है कि आ, कोई low end torque, low end lag आपको देखने को मिलेगा, कोई लैग उसमें नहीं है। माना 2000 आरपीएम के ऊपर उसमें वैसा पंच नहीं आएगा वरना के 1.5 एन या होंडा सिटी के एन इंजन में, लेकिन उनमें कोई लैग नहीं आएगा। आपको कहीं से ये नहीं लगेगा यार आप ये छोटा सा इंजन चला रहे हो। वन लीटर में आपको ये लगेगा ही लगेगा, खासकर सिटी में। मैनुअल में आपको इतना लैग आएगा कि आप भाई अपना सिर जो है उसी फाइव स्टार गाड़ी के डैशबोर्ड में मार लोगे कि यार इतना लैग, जो कि हमने पोलो के साथ फेस करा था। हमने एक्सयूवी के बाद फाइव डब्ल्यू डीजल के बाद हमने हम जब पोलो पे आए थे, हम तीसरे दिन ही सर्विस सेंटर ले गए थे। हमें लगा भाई ये शायद कोई प्रॉब्लम है जो गाड़ी लो एंड पे उठ ही नहीं रही। फिर हमें पता चला ये टर्बो लैग है एंड ये इसका बिहेवियर है। इतना लैग ने हमें परेशान करा। 2000 आरपीएम के ऊपर गाड़ी रॉकेट है, लेकिन 2000 के नीचे भाई वही रॉकेट फुस होकर ज़मीन में जो है गड़ जाता है। ये है बिहेवियर वन लीटर इंजन का। अब भाई बात रही कि 1.5 और 1 लीटर में क्या फ़र्क है मेजर। देखो बहुत से लोगों को लगता है कि यार हाई स्पीड पे हमें थोड़ी चलानी है, हम कौन सा चला रहे हैं ज़्यादा स्पीड लीगल ही नहीं है, कहाँ चलाओगे। तो देखो मैं सबसे पहले आपको बात बता दूँ, हाई बड़ा साइज़ का engine, powerful engine high speed पे चलाने के लिए होता नहीं है। अगर आपको ये सोच के ले रहे हो कि भाई मैं 200 पे थोड़ी चलानी है तो आप गलत हो। इनफैक्ट अगर आप ज़ीरो टू एट्टी की भी बात करो तो वन लीटर और वन पॉइंट फाइव के बिहेवियर में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। मैंने अभी रिसेंटली स्लाविया चलाई थी, बहुत ही बढ़िया गाड़ी थी, बहुत मज़ा आया, taigun से भी ज़्यादा मज़ा आया मुझे वो चला के, लेकिन वो इंजन का इतना स्वाद नहीं आया। मैं आपको मेजर फ़र्क बताता हूँ क्या है कि वन लीटर इंजन से जब आपको पावर आउटपुट चाहिए, आपको एक्सेलरेटर बहुत ज़्यादा प्रेस करना पड़ता है, आरपीएम चार से भी ऊपर चले जाएगा।
1.5 इंजन में आपको एफर्ट ही नहीं देना, आपको हल्का सा जो है एक्सेलरेटर पे पैर देना है, गाड़ी कब जो है सौ पे पहुंच जाएगी आपको पता ही नहीं चलेगा और आरपीएम दो से नीचे होएगा। बाकी भाई काफ़ी वन लीटर के ओनर्स हैं जो कि खुश भी हैं एंड काफ़ी ओनर्स ऐसे भी हैं जो गाड़ी लेके उन्हें लग रहा है कि यार हम तो फंस गए हैं, किसी को माइलेज नहीं आ रही, किसी को तरह तरह की दिक्कत है। लेकिन भाई अब कोई क्या कर सकता है, लेने के बाद हर बंदा तो जो है गाड़ी बेच नहीं सकता, तो वो उसी के साथ जो है चला रहे हैं कुछ ना कुछ करके, जबकि उनको गाड़ी पसंद नहीं आ रही कहीं ना कहीं अंदर से, लेकिन वो कुछ कर नहीं सकते, उनके पास और कोई ऑप्शन नहीं है। भाई पैसा लगा रखा है, गाड़ी बेचेंगे तो नुकसान होएगा, इसलिए लोग चला रहे हैं। लेकिन भाई मैं चाहता हूँ कि आप किसी की तरह ना फंसो। अगर आपको गाड़ी लेनी है आपको एक बार खुद टेस्ट ड्राइव लो, बाकी जो प्रॉज एंड कॉन्स है इंजन के वो मैंने आपको बता दिए हैं। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मैं आपके लिए ऐसा सच्चा कंटेंट लाता रहूँगा। Thank you so much.